Welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. बच्चों को परीक्षा फल नहीं मिला, अगली कक्षा में हो गया दाखिला। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन उत्तर प्रदेश में जो परिषदीय विद्यालय हैं, वहाँ बच्चों को वार्षिक परीक्षा के उपरांत अंक पत्र वितरण का मामला है। दोस्तों, इस तरीके की जो पेपर में सुर्खियाँ आती हैं, ख़ास तौर पे जो परिषदीय विद्यालय हैं, उनको डिफेम करने का इसका पूरा का पूरा मोटिव होता है। अब इस दुर्व्यवस्था के लिए जिम्मेवार कौन? अगर जिला स्तर के जो सबसे सक्षम अधिकारी हैं, जो बेसिक शिक्षा अधिकारी जिन्हें बोला जाता है, जिन्हें बेसिक शिक्षा की पूरी की पूरी कमान जिनके हाथ में होती है, जो पूरा का पूरा बेसिक शिक्षा के रहनुमा होते हैं, मुखिया होते हैं, दोस्तों उनका स्टेटमेंट अगर हम देखें तो जनपद प्रतापगढ़ से दोस्तों बात करते हैं। श्री भूपेंद्र सिंह जी हैं, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी प्रतापगढ़। आपका जो स्टेटमेंट है उसके माध्यम से दोस्तों ये बात पता चली है कि बच्चों को अंकपत्र वितरण का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। खंड शिक्षा अधिकारियों के माध्यम से अंक पत्रों को स्कूलों में भेजा जा रहा है। अंक पत्र छपवाने के लिए जो बजट मिला था वह वापस हो गया था, इसलिए अंक पत्र मिलने में देरी हुई। दोस्तों, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा अधिनियम 2009 के तहत ये व्यवस्था है कि बच्चों का सतत एवं व्यापक मूल्यांकन होता रहता है। क्योंकि मूल्यांकन एक ऐसी विधा है जो प्रतिक्षण विद्यालय प्रांगण में होती रहती है। लेकिन एक परिपाटी, एक परंपरा जो कि बनी हुई है कि बच्चों को जो उनका प्रगति कार्ड है, रिपोर्ट कार्ड है, उसे देने हैं। सेशनल एग्ज़ाम में कितना नंबर मिला, अर्धवार्षिक परीक्षा में कितने नंबर मिले, वार्षिक परीक्षा में कितने अंक मिले, ये अंकन करना होता है। जैसे कि आप सभी परिचित हैं, कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के कारण ना तो सत्र परीक्षाएँ हो पाई, ना अर्धवार्षिक परीक्षाएँ, केवल वार्षिक परीक्षाएँ हुई हैं। और सरकार मार्च के अंत में जबकि बजट को सरेंडर करने होते हैं, ऐसी दशाओं में गवर्नमेंट का बजट को भेजना और उसका बड़ी चुस्ती के साथ, बड़े स्मार्टनेस के साथ यूटिलाइज कर पाना दोस्तों संभव नहीं हो पाता, क्योंकि ऐसी दशा में मार्च का जो क्लोजिंग आवर होता है उसमें पूरे सत्र के दौरान जो विभिन्न योजनाओं की फाइलें होती हैं वो निस्तारण के लिए रखी होती हैं। सबसे बड़ी बात इस दुर्व्यवस्था के लिए काफ़ी हद तक जो परिषदीय विद्यालय हैं, अगर वो डिफेम होते हैं तो इस दुर्व्यवस्था के लिए गवर्नमेंट की कोई ना कोई पॉलिसी तो दोस्तों रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि अगर कोई इस तरीके का वाकया होता है, इस तरीके की घटना घटती है तो कोई ना कोई कारण तो इसके पीछे होता ही है। ये जो बजट है जो मार्च में रिलीज़ होता है, जो कि मार्च के अंतिम सप्ताह में रिलीज़ होता है और उसे हौच पौच में सरेंडर करने होते हैं, सबसे बड़ा कारण दोस्तों ये है। विद्यालयों में जो हेड टीचर हैं वो बड़े संजीदा हैं, संवेदनशील हैं। तमाम ऐसे हेड टीचर हैं जो कि परेशान रहते हैं अपनी प्रतिष्ठा के लिए, अपने बच्चों के भविष्य के लिए। उनकी ये सोच होती है कि प्रगति पत्र बच्चों को मिल जाए। तो दोस्तों इसका अगर एक प्रोफार्मा ऑलरेडी ऑलरेडी इसका प्रोफार्मा बन जाए और एसएमसी अकाउंट में, विद्यालय प्रबंध समिति खाते में ही एक यूनिफॉर्म प्रोफार्मा जो कि मार्च के अंत में अवेलेबल हो जाता है, उसी यूनिफॉर्म प्रोफार्मा को सा, सारे हेड टीचर के पास इसको आ, आ, शेयर कर दिया जाए, साझा कर दिया जाए, लोगों की जानकारी हो, मीटिंग में उन्हें बताया जाए, तो दोस्तों बड़ी बात नहीं है। और हेड टीचर इसे प्रिंट करा सकते हैं और बच्चों को वितरित कर सकते हैं। ये जो इशू है, जो पेपर की सुर्खियां बनता है, तमाम काम करने के बावजूद भी उससे दोस्तों बचा जा सकता है। तो दोस्तों आते हैं, देखते हैं पेपर ने कैसे रंग रोगन लगा करके दोस्तों इसको पब्लिश कर रखे हैं कि ज़िले के प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में दो साल बाद वार्षिक परीक्षाएँ तो हुई, मगर बच्चों को अभी तक परीक्षा फल नहीं मिला, जबकि नए शिक्षा सत्र की शुरुआत हो गई। बच्चों को अपनी कक्षा में दाखिला देने के साथ ही पढ़ाई लिखाई का दौर भी शुरू हो गया है। बेसिक शिक्षा विभाग के प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक पढ़ने वाले बच्चों की वार्षिक परीक्षाओं को आयोजन किया गया। कोरोना संक्रमण काल के दो वर्ष बाद बच्चों की लिखित परीक्षाएँ होने के बाद परीक्षा फल मिलने का इंतजार करते रह गए। बेसिक शिक्षा विभाग के शीर्ष अफसरों ने परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर कापियों का मूल्यांकन करने के साथ ही 31 मार्च को अंकपत्र वितरित करने को कहा था। जिले के सभी तीन हज़ार दो सौ चौंसठ स्कूलों में निर्धारित समय के अनुरूप परीक्षाएँ संपादित हुई, मगर विभाग हेडमास्टरों को अंकपत्र मुहैया कर, कराने में फेल हो गया। इसका परिणाम रहा कि बच्चों को अभी तक अंकपत्र नहीं वितरित किया गया। हालाँकि विभाग ने अपनी कमियों को छिपाने के लिए बच्चों को परीक्षा फल देने के पहले ही अगली कक्षा में प्रवेश दे दिया है। बच्चे अभी भी शिक्षकों से पूछ रहे हैं कि अंकपत्र कब मिलेगा। आश्चर्य की बात है यह है कि जब हेडमास्टर को अंकपत्र मिला ही नहीं तो उसे वितरण कैसे करें। फिलहाल बच्चों को पास होने की जानकारी देने के साथ ही प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पाने वाले बच्चों की सूची भी सार्वजनिक कर दी गई है।
तो दोस्तों, जैसे कि आप जान रहे हैं, इस तरीके से जो पेपर में सुर्खियाँ आती हैं वो काफ़ी हद तक बेसिक शिक्षा को डिफेम करती हैं, उसकी प्रतिष्ठा को धूमिल करती हैं और इसका एक पुख्ता इंतज़ाम करना होगा ताकि सरकार के लाख प्रयास करने के बावजूद भी इस तरीके से जो पेपर में बेसिक एजुकेशन के स्कूल की जो प्रतिष्ठा है धूमिल होती है दोस्तों, उससे बचा जा सके। जैसे कि अभी मैंने बात आपको कहा, एसएमसी अकाउंट में जो बच्चों का नामांकन है उसके अनुरूप बजट प्रेषित होता है। शुरू में ही जो बच्चे हों, बच्चों के अनुरूप हेड टीचर से इंफॉर्मेशन ले लिया जाए और ये मार्च के अंत में नहीं, उससे पहले का प्रोसेस है, उससे पहले का प्रोसेस है, बच्चों का कितना नामांकन है इंफॉर्मेशन ले लिया जाए, उसी के अनुरूप उन्हें बजट शेयर कर दिया जाए या कंपोजिट धनराशि में ही जो मूल्यांकन प्रपत्र है उसके अनुरूप धनराशि दोस्तों शेयर कर दिया जाए, ताकि इस तरीके का वाकया जो हो रहा है, इस तरीके की जो पेपर में सुर्खियां आ रही हैं, उससे शिक्षक शिक्षिकाएं भी दोस्तों शर्मसार होते हैं, शर्मिंदगी उनको महसूस करनी होती है। इस तरीके का वाकया दोस्तों ना हो। और यहाँ पे हम बात करेंगे, बच्चे साढ़े बारह बजे और शिक्षक डेढ़ बजे तक स्कूल में रहेंगे। प्रतापगढ़ से दोस्तों खबर है, भीषण गर्मी को देखते हुए डीएम डॉक्टर नितिन बंसल ने सभी बोर्ड के कक्षा एक से आठ तक के स्कूलों को सुबह साढ़े सात से साढ़े बारह बजे तक पठन पाठन होने का समय निर्धारित किया है। शिक्षकों और कर्मचारियों को डेढ़ बजे तक स्कूलों में रहने का निर्देश दिया गया है। और केपी कॉलेज में रविवार को होगी विद्या ज्ञान की परीक्षा। शहर के केपी कॉलेज में रविवार को विद्या ज्ञान प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया गया है। कक्षा छः और सात में पढ़ने वाले बच्चों को इस परीक्षा में शामिल होना है। दो पालियों में होने वाली परीक्षा साढ़े दस से साढ़े बारह बजे और दूसरी पाली में ढाई से साढ़े चार बजे के मध्य होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल पर कमेंट कर सकते हैं, अपने जैसे दोस्तों तक शेयर भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.